के गाइज इस नीरज एने वाज़ेंग क्योट्रिक्स 2.0 क्योट्रिक्स की ऑफिशल यूट्यूब चैनल क्योट्रिक्स 2.0 पर आपका स्वागत है आज है डे अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करिएगा तो आज का पहला कुश्चन है आपका यदि A की I, B की I से 50% कम है तो B की I, A से कितनी प्रतिशत अधिक होगी अब ऐसे कोश्चन में अधिकतर बच्चे क्या करेंगे सीधे 50% पर टिक कर गे आ जाएंगे यह मैंने पुरानी क्लासे में भी बताया हुआ है कि अगर दो चीज हैं A और B जैसे A और B से नहीं मैं इसको आपको 100 से समझाता हूँ जैसे मालो एक है 100 अगर इसमें हमने 50% इंक्रीज किया तो यह 150 हो जाता है यह 150 प्रसंट बढ़ाएंगे तो यह 150 हो जाता है ऐसा नहीं कि 100 प्लस 50 जोड़ दिया इसका तरीका है इसका तरीका होता है जैसे आप पुराने जमाने में क्या करते थे 100 प्लस 100 इंटू 50 अपॉन हंडर्ड तो ऐसे आया ही 150 या तो आज कल क्या करते हैं 100 इंटू 150 परसंट भी करेंगे तो 100 जगा ऐसा नहीं होता है ज्यान रखेगा तो वहीं आपको सीखना है कि 100 से जब हमने 50 परसंट बढ़ाए तो 150 आया लेकिन 150 से जब हम 100 की तरफ आएंगे तो क्या हमारी वैल्यू रहेगी यह हमको बताना है ठीक है चलो देखते हैं यह हमारे पास दो लोग प्रतिश्यत कम है यानी 50 है 50 है कि इतना क्लेट हो गया कोई दिक्कत नहीं पक्का चलो अब आगे लिगते हैं तो एक यहाई 50 हो गई बी की 100 कि निकालना है कि 100 50 से कितना परसंट जाधा है जो 100 है वो 50 से कितना परसंट जादा है मतलब 50 में हम कितना परसंट बढ़ाएं कि 100 आ जाएं यह तो हमको करना है उसका एक ही तरीका है मैंने आपको पहले भी बताया है इसको पहले आप language बना लो क्या करना है हमको कि B की आए कि A की आए से कितने प्रतिशत अधिक है तो यह तो हिंदी में हो गया अगर इंग्लिश में मैं दिखूंगा तो ठीक है income of B is what percent more than A तो यह more than A हो गया और A की आए से हो गया तो कहने का मतलब यह है कि more than A और A की आए से मतलब comparison A से हो रहा है तो मैंने इस पर highlight क्यों किया कि जिससे comparison होगा उसको आप नीचे रखोगे है कि भई सर यह जो तरीका है यह बहुत जादा complicated हमको लग रहा है तो आपको क्या करना है बेसिकलिए आपके पास दो value है A की 50 है और B की 100 है आप compare किस से कर रहे हो ए से compare कर रहे हो तो year a 50 तो आपए काम करो 50 को मान लो 100 percent तो वन की value जाएगी 100 upon 50 जाएगी या इरैश अगर 52-100 ग्र संट है option number B आपका answer होगा hopefully clear हो गया होगा, अगर किसे को doubt है तो comment section में ज़रूर बताना कि सर question number 16 में दिक्कत है अगली class में मैं ये doubt आपका clear कर दूँगा ठीक है, बढ़ते हैं के लिए question की तरफ तो जो अगला question है, एक वेक्ती ने अपनी आये का अब ऐसे questions के जो basic questions, सबसे पहले इसका basic करना बहुत ज़रूरी है, उसके लिए आप नीचे description box में percentage का एक link मिलेगा आपको जिसमें बहुत सारी percentage मैंने आपको बढ़ा रखा है एक चीज, बहुत छोड़ी छोड़ी चीज, आप किसी भी background के हो मैं हमेशार class में कहता हूँ, आप bio के हैं, आप commerce के हैं, आप arts के हैं कोई फरग नी पढ़ता, आपको math समझ में आ जाएगी आप उनको जाके जरूर पढ़िए फिराल इस question को देखते हैं, इसके basic questions या इन ही questions को आपको दुबारा करना है, तो percentage की series को जरूर पढ़िए, तो चले शुरू करते हैं, एक विक्ति ने अपनी AI का 20 प्रतिशत अपने बड़े पुतर को दे दिया, आप इस case में आपको जो मासिक आए है, वो हमेशा 100% माननी है, एक बात और, आपको अपनी books में जो भी किताबे आप यूज करते हैं, उसमें X मान के कराया होगा है question, अब देखो 2023 में जी रहे हो, 2010 वाली बात है तो मत ही करो, एक आप question में कहीं पर मानना पड़ रहा तो अलग बात है, एक वेक्ति मत माना करो, अब वो time नहीं रहा कि आप X मान के questions को करोगे, ठीक है वो जमाना जा चुका, अब advance तरीके है, advance method है, उससे questions को करिए, ठीक है, सीखिए, तो 100% आपका total उसके हमने monthly income मान ली, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, एक वेक्ति ने अपनी आयका 20% अपने बड़े पुतर को दे दिया, यानि 20% का मतलब 100 का 20 हो गया, 20 उसने अपने बड़े बड़े बेटे को दे दिया, ठीक है, हो गया, अब 20 अगर बड़े बेटे को दे दिया, तो बचा कितना उसके पास, 80 बचा, 100 में से 20 अगर उसने दे दिया, तो 80 उसके पास बचा, तो था 6, यानि 6 80 है, 6 का 30 परतिशत अपने छोटे पुतर को दे दिया, अब जो calculation होगी हो इस पे होगी है, तो उसने बड़े बेटे को दे दिया, इक संट गया है, तो 80 मेंसे 30 परतिशत, अपने छोटे पुतर को दे दिया, तो 80 मेंसे 30 परतिशत, तो 80 का 30% कितना होता है निकाल के देखो के 24 आएगा अगर निकाल के देखना चाहते हो तो 80 गुणा 30 बटा 100 गरोगे 0 से 0 कटेगा 8 24 यानि 80 में से 24 30% मत लिख देना है यहाँ पर यहाँ पर था हमने 20 क्यूं लिखा था कि 100 का 20% 20 ही होता है तो 80 का 30% 24 होता है तो 80 का 30% 24 उसने अपने कोटे पुतर को दे दिया यानि यह दे दिया उसने अपने एल्डर सन को अब बाकी कितना बचा बाकी यहाँ पर कितना बचेगा 80-24 आप कर सकते हो या सीधे सीधे इसका 70% भी निकाल सकते हो तो क्योंकि यहां पर 30 है तो यहां पर 70 होगा आठ सते 56 या अगर इसमें confusion हो रहा तो 80-24 करोगे उतना ही तो बचेगा 56 बचा शेष बची हुई रासी का 10 परतिशत उसने एक टरस्ट को दे दिया या इसके पास कितना बचेगा 56 का 90 परसेंट उसके बचेगा 56 इंटू 90 अपन 100 यहां पर जो भी वैल्यू आएगी या 56 में से आप 5.6 को माइनस भी कर सकते हो यहां पर जो वैल्यू आएगी उसको उसने ए दिया इस प्रकार उसके पास 10,000 नहीं सॉरी 5.6 उसने टरस्ट को दे तो बचे कितने उसके पास 10,080 रूपय यानि और यहां पर एच्छुले कितना बचा उसके पास बचा 56 का 90 परतिशत जो आप यहां पर मान निकालोगे मान निकालने की ज़रूरत है नहीं तो हमने क्या किया सीदे सीदे 56 into 90 upon 100 कर दिया यह आपकी वैल्यू है जो बची हुई है इस फॉर्मेट से परसेंटेज वाले फॉर्मेट से और यह है रूपीज में यानि इसकी वैल्यू हो गई इतनी है तो यह हो गया 56 into 90 upon 100 की वैल्यू इतनी हो गया आपको क्या मासिक आए 100 की कितनी हो जाएगी 10080 upon 56 into 90 यहां चला गया वन की वैल्यू इतनी हो गई तो अगर वन की वैल्यू इतनी है तो 100 की वैल्यू कैसा निकले की इसमें एक और 100 से मल्टिप्लाइ करेंगे मैं यहां पर नहीं कर रहा हूँ नहीं तो मेरे पीशे छिप जाएगा यानि 10080 into 100 upon 56 into 90 और यहां पर into 100 हो जाएगा यह है कि 100 की वैल्यू कर इतनी है तो वह एक चॉकलेट का प्राइस अगर 10 रुपए 20 रुपए है तो 100 का कितना होगा उसको into 100 कर देंगे तो वह हमने कर दिया यहां पर अब करते हैं इसको solve जो की थोड़ा सा difficult task मुझे लग रहा है तो solve कर लेते हैं दो एक दो तीन चार यहां पर चार जीरो आपका आंसर होगा जो है आपका option number D चीक है option number D आपका आंसर होगा 20,000 रुपए उसकी मासे कर नहीं है तो इस तरीकी सा आप question को कर सकते हैं अगर आप x मान के करोगे तो बहुत complicated हो जाएगा यहां पर मैंने आपको समझाया है तब वहाँ पर जाके एक दिन में percentage की पूरी प्रियलेश पढ़ लो सब समझ में आ जाएगा अगला question देखते हैं इसी परिक्षा में देने वालों में 640 लड़के हैं तता 360 लड़किया थी लड़कों के 60 परतिशत तता लड़कियों के 80 परतिशत परिक्षा में सफल रहे तो fail ह होने वाले परिक्षारतियों का प्रतिशत क्या था तो ध्यान दीजिएगा इंगलिश या हिंदी जो भी है हिंदी में समझाते रहा हूं एक पेपर हुआ उसमें 640 लड़के थे 60 परतिशत लड़के पास हुए 80 परतिशत लड़किया पास हुई तो fail होने वाले परिक्षारतियों का प्रतिशत यह मत कर देना कि 640 में से 60 परतिशत पास होगे तो 40 परसंट फेल हो गया और यहां पर 40 में से 20 होगे तो 60 परसंट हमारा अंसर होगे मैंने क्या कहा मैंने यह कहा कि बॉइज में 60 परसंट पास हुए है तो obviously 40 परसंट फेल होगे और गर्ल्स में 80 परसंट पास हुए है तो 20 परसंट फेल होगे तो 40 और 20 परसंट अंसर लिखके मत आ जाना होँ पर क्यों क्यों यहां पर overall percentage आप से पूछा गया है यह गलत होता तरीका तो कैसे हमको करना है मैं यह भी आपको बताते हुए चल रहा हूँ कि क्या गलती आप वहां पर कर सकते हो तो देखो ध्यान से 240 बच्चे हैं टोटल इसमें से 60 परसंट पास हुए हैं और obviously 40 परसंट फेल हुए होंगे similarly 360 लड़किया है इसमें से 80 परसंट पास हुई है और obviously 20 परसंट फेल हुए है च्छाइचको 24, carry 2, 6-6, 36, 37, 38, 384 आ गया, 40% के लिए 4 से multiply कर दो, 4, 4, 16, carry 1, 4, 6, 6, 24, 25, जोड़ दोगे, 640 ही आएगा, ठीक है, इसको उटा दे रहा हूं, क्योंकि इसकी जरुवत हमें नहीं है, ठीक है, तो basically जो लड़के पास हुए हैं, वो 384 हैं, जो लड़के फेल हु 288 बच्चे हुए हैं, जो पास हुए हैं लड़कियों में, 20% आपको निकालना है, तो 6, 2, 12, 3, 2, 6, और 1, 7, ठीक है, 72 बच्चे आपके फेल हुए हैं, 288 प्लस 72, ठीक है, यह फेल हुए, यह पास हुए, अब आपको निकालना है कि फेल हुने वाले परिशारतियों का प् इतने में से, इन दोनों के एडिशन में से, यानि 0, 6, 4, 10, 6, 7, 8, 9, 10, हजार बच्चे में 328 बच्चा फेल हुए हैं, तो कितना परसेंट हुए कैसे निकालोगे, बहुत असान है, ठीक है, यानि बेसिकलिए आपको यहां पे निकालना है कि 328, फिरसे मैं वही बोल रहा ह है, ठीक है, तो 328, 1000 का मतलब जिससे कंपेर कर रहे हुए नीचे आजाएगा, मैंने हमेशा आपको ऐसे समझाया है, 900, 0-0 कटा, आंसर आगया आपका 32.8, यह आप्शन नमबर D, कभी भी वह गलती मत करना जो मैंने शुरू में बताई थी, कि इसमें जोड़ा, इसमें है, तता पुना उसमें 10% की कमी कर दी जाती है, अंतिम रूप में उस संख्या, फिर ते वही बात देखो, मैं हमेशा बता रहा हूँ, कल भी बताया, परसो भी बताया, आज फिर बताया था, पहले वाले कुशन में, फिर से बता रहा हूँ, कि अगर 10% बढ़ाया है, और 10% फिर से कम कर दोगे, तो वो नंबर नहीं आता है, तो यहाँ पर यह मत लिखके आ जाना कि कोई परिवर्तन नहीं होता, है न, 10% बढ़ाओ, simple, formula भी होता है, लेकिन formula से में नहीं बता रहा हूँ, basic आना चाहिए, मालो की नंबर 100 है, 10% बढ़ा दिया, 10% बढ़ाया, तो 10% आएगा 110, फिर 10% कम किया, तो 10% कम करोगे, मतलब 110 का 90 परतिशत निकालोगे, 110 गुणा 90 परतिशत, 90 बटा 100, अंसर आया 99, जो 100 था, वो 10 परतिशत बढ़ाया, फिर 10 परतिशत कम किया, तो 99 हो गया, यानि 1% की कमी हो गई, option number B, है न, कोई परिवर्तन नहीं होता, यह मत ल x, plus minus y, plus minus xy upon 100, ठीक है, xy upon 100, तो यह हो गया, plus minus x, यानि minus का प्रिद्धी होई है, यानि plus का 10 लिखोगे, फिर कमी होई है, यानि minus का 10 लिखोगे, फिर minus into plus minus 100 upon 100 कर दोगे, ठीक है, फॉर्मूला यह लगा सकते हो, 10 से 10 कर दिया, तो 0-0 कर गया, minus 1%, तो minus 1% का मतलब होता है, एक परसंट की कमी अब कई लोगं को लग रहा होगा कि सर हमने तो बुग में ये फॉर्मूला पढ़ा है कि माइनस का x स्कुएर अपॉन 100 हमने तो सर ये फॉर्मूला पढ़ा है आप तो गलत पढ़ा रहे हो या आप long method बता रहे हो अरे बेटा ये 10 परसंट है अगर ये 10 नहीं आया 20 आगया 30 आगया 40 आगया तब क्या करोगे तब तो ये फॉर्मूला तुम्हारा काम नहीं करेगा ना तो एक फॉर्मूला याद रखो जो हर किसी में काम आए अलग-अलग चीजों के लिए अलग-अलग फॉर्मूला याद मत करो यह formula जो है वो इसी से बना है क्यों क्योंकि x और y दोनों same है तो y की जगा पे x कर दिया तो x square हो गया और इससे ये cut गया समझ में आया x x कर गया बचा x square upon 100 तो ये formula मत करो याद वहाँ जाके भूल जाओगे simply याद रखो plus minus x plus minus y plus minus x y upon 100 इससे तुमारा सब हो जाएगा कि समझ में आया बहुत बढ़िया बढ़ते हैं हम लोग अगले question की तरफ तो जो हमारा अगला question आज का है वो है निम में से सबसे छोटा क्या है लोग घर लेते हैं तो 100 का 22 सही एक बट्टा दो परतिशत ठीक है तो 22 दूनी 44 और 45 बट्टा दो परतिशत यानि 100 गुणा 45 बट्टा दो गुणा 100 तो से 100 कर दिया 45 बट्टे 2 कितना हो जाता भीया दो दूनी 4 दो दूनी 4 22.5 पहले का तो यह आ गया दूसरा 12.55 बार यानि 12.5555 चलता रहेगा इसरा है 18 अपन 5 का square यानि 18 का square कितना होता है 18 का square इसको आप ऐसे भी कर सकते हो है ना अब देखो यह ज्यादा tough पड़ेगा कैसे tough पड़ेगा 18 है और नीचे 5 हैगा square करोगे तो उपर square हो जागा 324 और नीचे हो जागा 25 तो इसको भाग देना पड़ेगा आपको 25 से आप divide कर दो एक सेकंड देना 25 से डिवाइड कर देंगे हम किसको 324 को डिवाइड कर देंगे तो यह हो जाएगा 25 बंजा 25 ठीक है और यह हो जाएगा 7 और यहां पर जाएगा पंधर और यहां पर जाएगा 25 ठीक है तो 5, 6, ठीक है, clear है इतना आगे बढ़ते हैं Android का 160 Android का 160 जो है आपका वो क्या होगा, Android का 160 निकालने के लिए आप क्या कर सकते हो, अब ये थोड़ा सा difficult होता है, कि 160 भई कैसे निकालेंगे सर, तो जैसे करते हैं, वैसी करोगे इतना तो अंदाज़ा आपको लगाना चाहिए, देखो मैं क्या कह रहा हूँ आपको निकालने के लिए बोला गया, तो 169 तो हमको पता है कि 13 होता है और 12 का कितना होता है, अंडूर ऑफ 144 जो है एक काम करो, अंदाज़ा लगा लो, पूरा-पूरा सॉल्व मत करो, आपके पास दो नंबर तो आगे हैं, एक तो 12.555 और 12.56 आ चुका है, तो अब आपको एक काम करो, अंदाज़ा लगा लो कि होगा या नहीं होगा, अंदाज़ा कैसे लगेगा, 125 का कर लो, सबसे आने, तो 125-125 करोगे, तो आपका क्या होगा, उससे फाइदा क्या होगा, 12.5 है, अब किसी भी नंबर का, जो मुझे पता है, इसका क्या होता है, इसका होता है, 15625 और यहां पर डेसिमल लग जाएगा, यह जो आपका 12.5 से तो जादा है, बही 156 आया और यह 160 है, तो इसका मतलब जो इसका नंबर है, वो 12.5 से जादा है, यह जो आपका 12.6 के अराउंड सम्तिंग होगा, तो हम छोटे संबर निकालने तो यह तो हमारा अंसर नहीं हो सकता, थोड़ा सा दिमाग भी लगाना पड़ेगा, हमेशा पूरा सॉल्व करके नहीं देखना है, तो 12.5 यह 22. 22.5 वे, 12.55 वे, 12.56 आ गया, तो यहाँ पे जो आंसर होगा, वो होगा ऑप्शन नंबर भी, क्योंकि यह 12.55 चलता रह रहा है, पाइप पही तो है, यह तो 6 आ गया न, तो यह आपका ऑप्शन नंबर भी आपका आंसर हो जाएगा,